ओम श्री गणेशाय नमः। मित्रों, राधे राधे। धर्म संस्कार चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में, एपिसोड में आपको बताने जा रहा हूँ देवगुरु बृहस्पति के बारे में। यह ग्रह सूर्यदेव के बाद सबसे बड़ा ग्रह माना जाता है। यह वैवाहिक जीवन और भाग्य उदय करने में सभी ग्रहों में सहायक ग्रह है और उन्नति, प्रगति और भाग्य बनाता है, भाग्य उदय करता है। साथ ही व्यक्ति के रुके हुए काम भी अपने आप बनने लग जाते हैं। जब हम गुरु देव गुरु के ग्रह के कुछ छोटे छोटे उपाय करते हैं तो मित्रों, अगर यह देवगुरु बृहस्पति ग्रह नीच या किसी शनि, राहु या केतु क्रूर ग्रहों के साथ बैठा है तो इस वक्त परिणाम, इसका फल कई तरह से मुश्किलें जीवन में आती हैं। जैसे कि आर्थिक तंगी, रुपए पैसे की कमी होना, कर्जा होना, किसी काम या बालक बालिका का विवाह कार्य समय पे नहीं होना, रुकावटें आना, विवाह हो भी जाए तो घर में मन मुटाव आना, आपस में विचार न मिलना, यह मतभेद होना, आखिरकार विवाह टूट जाना। मित्रों, व्यापार में भी कष्ट नुकसान होता है, मैनेजमेंट भी बिगड़ जाता है और हानि होती है। मानसिक तनाव के होता है, मानसिक तनाव होने से फिर किसी काम में मन नहीं लगता है, आखिरकार स्वास्थ्य भी बिगड़ जाता है। मित्रों, अपना मकान या घर नहीं बनता है, अपने सपनों का घर बनाने का सभी का एक सपना होता है, मनोकामना होती है, परंतु वो मकान भी नहीं बन पाता है। देवगुरु ग्रह के कमज़ोर होने पर अनेक प्रकार की समस्याएँ खड़ी हो जाती हैं, खड़े और जीवन में काम बिगड़ने लग जाते हैं। किसी काम में यश प्राप्त नहीं होता, सम्मान नहीं मिलता। मित्रों, साथ ही आर्थिक परेशानी भी आती है। तो आइए मित्रों, हम जानते हैं इस एपिसोड में देवगुरु बृहस्पति को मजबूत और बलवान कैसे करें। पहला, प्रत्येक गुरुवार को शिव मंदिर में बेसन के लड्डू चढ़ाएं। इससे देवगुरु बृहस्पति बलवान हो जाते हैं और उनकी शुभ दृष्टि हमें प्रदान होती है। दूसरा, गुरुवार को व्रत करें और पीले वस्त्र पहने। इस दिन नमक या नमक का सेवन न करें। पीले रंग का पकवान जैसे बेसन लड्डू इत्यादि आप मंदिर में गरीबों को दान दें। तीसरा, देवगुरु बृहस्पति ओम बृहस्पति आय नमः गुरुवार को 108 बार एक माला का आप प्रति गुरुवार के दिन जाप करें। चौथा, इस दिन पीली वस्तुओं का दान करें और अपनी सामर्थ्य अनुसार इसमें हल्दी, साबुत हल्दी, चने की दाल, सोना, गुड़, आम, फल, पीला वस्त्र, पीतल के बर्तन आदि दान कर सकते हैं। पांचवा, गुरुवार के दिन सूर्योदय से पहले उठकर और स्नान आदि से निवृत्त होकर आप विष्णु भगवान के मंदिर में जाएं, वहां एक देसी घी का दीपक प्रज्वलित करें और धूप प्रज्वलित करें और श्री विष्णु नमः ओम नमो भगवंते वासुदेवाय नमः का आप ग्यारह माला पाठ कर, जाप करें या पांच माला या दो माला का आप जाप करें और विष्णु सहस्त्रनाम स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं।
ये सर्वश्रेष्ठ माना गया है। एक बार पाठ करें या पाँच बार या ग्यारह बार या इक्कीस बार, जैसा भी आपको समय मिले वैसा विष्णु सहस्त्र नाम स्तोत्र का पाठ करें। यह सबसे श्रेष्ठ माना गया है। और छठा गुरुवार के दिन शाम के समय केले के पेड़ के नीचे एक दीपक प्रज्वलित करें। साथ ही बेसन के लड्डू का भोग लगाएँ व पीली मिठाई इत्यादि आप वह दान कर सकते हैं, बांट सकते हैं या चढ़ा सकते हैं। सातवां मित्रों, इस दिन केसर का आप तिलक अपने सर सर पर लगाएँ और अगर केसर न हो तो मित्रों इस जगह पे आप जो है हल्दी का तिलक भी कर सकते हैं। और मित्रों आठवां शिव मंदिर में आप गुरुवार के दिन जाएं, पी कच्चा दूध, गंगा जल, काले तिल और पीसी हुई हल्दी का पाउडर उसमें आप थोड़ा सा डालते हुए और साबुत चावल के साथ ओम बृहस्पति आय नमः, ओम बृहस्पति आय नमः, ओम गौरी शंकराय नमः, इस बार आप मंत्र को पढ़ते हुए शिवलिंग पर आप जो है अभिषेक कर पूरा दूध को चढ़ा देवें और उसके बाद जो है वो जो जहाँ दूध गिरता है ज़रा जलरी में, वहाँ से आप तिलक थोड़ा अपने मस्तिष्क पे लगा लें। देखिएगा आपके ये गुरु ग्रह जो अपने आप बलवान हो जाता है और श्रेष्ठ हो जाता है और शुभ फल प्रदान करता है। किसी भी प्रकार का कष्ट हो, संकट हो, आर्थिक तंगी हो, व्यापार नहीं चलता हो, किसी भी प्रकार का कोई दोष हो, वह धीरे धीरे करके ख़त्म हो जाता है और अपने आप आपके कार्य वही रहेगा, आपकी दुकान वही रहेगी, आपका व्यापार वही रहेगा, आपकी सर्विस वही रहेगी, लेकिन उसमें अपने आप प्रगति होती चली जाएगी, अपने आप अटके हुए सारे काम खुलने लग जाएंगे। मित्रों, आप इस प्रकार इन छोटे छोटे उपाय को जब आप करेंगे तो इसका आपको स्वयं ही आपको अनुभव हो जाएगा कि हमें कितना लाभ हो रहा है। मित्रों, ये मेरी वीडियो आपको कैसी लगी, लाइक करिएगा और ज़रूर शेयर करिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा मित्रों, जिससे मैं और भी आगे अच्छे से अच्छी आपको इस ग्रहों के बारे में बताने का प्रयत्न करता रहूँगा। जय श्री कृष्णा दोस्तों, राधे राधे।